जाने दिल में कब से है तू,
जब से मैं हूँ तब से है तू।
मुझको मेरे रब की कसम,
यारा रब से पहले है तू।
अनदेखा अनजाना सा, पगला सा दीवाना सा,
जाने वो कैसी होगी रे।
पलकों के ऊपर नीचे दिल की धड़कन।
दोस्तों, आज के इस बेहद ही रोचक वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसी फिल्म के बारे में जिसने हमें बताया कि दोस्ती क्या होती है। दोस्ती हर रिश्ते से ऊपर है, क्योंकि वो केवल दोस्ती ही है जिससे हर रिश्ते की शुरुआत होती है। हम बात कर रहे हैं आज से लगभग 20 साल पहले सन 2002 में आई फिल्म mujhse dosti karoge के बारे में, जो फिल्म आज भी बहुत सारे लोगों की फेवरेट फिल्म बनी हुई है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये फिल्म जिस टाइम पर रिलीज हुई थी उस टाइम पर एक फ्लॉप फिल्म रही थी। इसमें हमें Hrithik Roshan, Kareena Kapoor और rani Mukerji जैसे एक्टर्स नजर आए थे। लेकिन इसके बावजूद भी ये फिल्म सन 2002 में बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई थी। लेकिन आगे चलकर ये फिल्म लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई और ये फिल्म आज भी बहुत सारे लोगों की फेवरेट फिल्म बनी हुई है। एक्चुअली जिस टाइम पर सन 2002 में ये फिल्म रिलीज हुई थी उस टाइम पर बहुत सारे लोग इससे कनेक्ट नहीं कर पाए थे, क्योंकि इसमें दिखाया जाता है कि हीरो और हीरोइन एक दूसरे से मेल से बात करते हैं और उसी से एक दूसरे से कनेक्ट रहते हैं। लेकिन जिस समय ये फिल्म रिलीज हुई उस टाइम पर लोग इंडिया में शायद कंप्यूटर के बारे में या ईमेल्स के बारे में बिल्कुल जानते ही नहीं थे। उस टाइम पर बस कुछ शहरों में रहने वाले और गिने चुने लोग ही इन सारी चीज़ों के बारे में जानते थे। लेकिन इसके रिलीज होने के बाद जब कुछ समय बाद ये फिल्म टीवी पर आई और लोगों ने इसको डीवीडी पर देखा तो बहुत ज़्यादा पसंद किया और लोग फिल्म के इन तीनों ही कैरेक्टर्स से राज, पूजा और टीना से बहुत अच्छे से जुड़े और इसके गानों को भी बहुत पसंद किया। फिल्म रिलीज हुई थी 9 अगस्त सन 2002 को और इसमें हमें Hrithik Roshan, rani Mukerji और Kareena Kapoor के अलावा स्मिता जयकर, हिमानी शिवपुरी, किरण कुमार और सतीश शाह जैसे एक्टर्स नजर आए थे। इसके अलावा उदय चोपड़ा हमें एक स्पेशल अपीयरेंस में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था कुणाल कोहली ने, जिनकी बतौर डायरेक्टर ये पहली फिल्म थी। और आगे चलकर कुणाल कोहली ने यशराज प्रोडक्शंस के लिए ही फिल्म हम तुम, फना और थोड़ा प्यार थोड़ा मैजिक जैसी फिल्मों को भी डायरेक्ट किया था। फिल्म को यशराज प्रोडक्शंस के बैनर तले प्रोड्यूस किया गया था और फिल्म के प्रोड्यूसर थे यश चोपड़ा। और वैसे तो फिल्म की पूरी कहानी और इसके डायलॉग्स कुणाल कोहली ने ही लिखे थे, लेकिन इसकी कहानी में और स्क्रीन प्ले में आदित्य चोपड़ा ने भी थोड़ी बहुत सजेशंस दिए थे। सिनेमेटोग्राफर थे रवि के चंद्रन और म्यूजिक डायरेक्टर के तौर पर राहुल शर्मा को अप्रोच किया गया था। और राहुल शर्मा का ये बॉलीवुड में बतौर म्यूजिक कंपोजर पहला म्यूजिक एल्बम था। और फिल्म mujhse dosti karoge एकमात्र ऐसी फिल्म है जिसके लिए राहुल शर्मा ने म्यूजिक कंपोज किया था। इसके बाद आगे चलकर राहुल शर्मा ने केवल और केवल इंडियन क्लासिकल म्यूजिक को ही कंपोज किया है, जहां पर उन्होंने ज़्यादातर संतूर और फ्लूट के जरिए ही अपना म्यूजिक दिया है। इसके म्यूजिक एल्बम में लगभग 31 मिनट की लंबाई वाले गानों के सारे वर्जन्स को मिलाकर टोटल 8 गाने रखे गए थे। और जब इसका म्यूजिक एल्बम रिलीज किया गया था तब उस टाइम पर इसके गाने लोगों के बीच में बहुत ज़्यादा पॉपुलर रहे थे।
जैसे अनदेखी अनजानी सी, सांवली सी एक लड़की, जाने दिल में कब से है तू, ओ माय डार्लिंग और इसका टाइटल सॉन्ग mujhse dosti karoge. इन बेहतरीन गानों में आवाज़ें थीं लता मंगेशकर, उदित नारायण, सोनू निगम, अलीसा चिनॉय और आशा भोसले की और इन सारे ही गानों के लिरिक्स लिखे थे आनंद बख्शी साहब ने। हालांकि जिस टाइम पर सन 2002 में इसका म्यूजिक एल्बम रिलीज किया गया था उस टाइम पर आनंद बख्शी साहब इसको सुन नहीं पाए थे, क्योंकि आनंद बख्शी साहब की फिल्म रिलीज होने के मात्र कुछ महीने पहले ही मृत्यु हो गई थी। लेकिन सन 2002 में इसके म्यूजिक एल्बम को लोगों ने बहुत ज़्यादा पसंद किया था और उस टाइम पर लगभग 12 लाख से ज़्यादा इसकी ऑडियो कैसेट से सेल की गई थी और ये सन 2002 में 11वें नंबर पर सबसे ज़्यादा बिकने वाला म्यूजिक एल्बम साबित हुआ था। अब बात करें अगर फिल्म के budget और box office collection के बारे में तो फिल्म का budget रखा गया था लगभग 12 करोड़ रुपए और उस टाइम पर इसने इंडिया में लगभग 12 करोड़ चौरानवे लाख रुपए का कलेक्शन किया था और वर्ल्ड वाइड में लगभग 33 करोड़ इकसठ लाख रुपए का कलेक्शन किया था और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक बिलो एवरेज फिल्म साबित हुई थी, जहां फिल्म को टोटल लगभग 290 स्क्रीन्स पर रिलीज किया गया था और ये फिल्म सिनेमा घरों में देखने के लिए उस टाइम पर लगभग बासठ लाख इक्यासी हजार लोग आए थे। और फिल्म mujhse dosti karoge सन 2002 में पैसे कमाने के मामले में 11वें नंबर पर रही थी। 2002 की अगर टॉप 5 फिल्मों की बात करें तो पहले नंबर पर फिल्म थी देवदास, दूसरे नंबर पर थी राज, तीसरे नंबर पर थी कांटे, चौथे नंबर पर थी आंखें और पांचवें नंबर पर थी हमराज। एक्चुअली सन 2002 का जो साल था वो Hrithik Roshan के लिए कुछ खास अच्छा नहीं रहा था। इस साल उनकी टोटल 3 फिल्में रिलीज हुई थी, mujhse dosti karoge, आप मुझे अच्छे लगने लगे और ना तुम जानो ना हम। लेकिन इस साल आई उनकी ये तीनों ही फिल्में बॉक्स ऑफिस पर कुछ खास कमाल नहीं दिखा पाई थीं। उनकी फिल्म mujhse dosti karoge को imdb पर 5.7 आउट ऑफ 10 रेटिंग मिली हुई है। एक्चुअली फिल्म के जो डायरेक्टर थे कुणाल कोहली, वो ये फिल्म डायरेक्ट करने के पहले एक फिल्म क्रिटिक्स थे और उस टाइम पर वो नाइन्टीज़ में आने वाली बहुत सारी फिल्मों का रिव्यू किया करते थे और उस टाइम पर वो फिल्म क्रिटिक्स होने के अलावा कुछ टीवी सीरियल्स को भी होस्ट किया करते थे और इसके अलावा उन्होंने अपने बहुत सारे म्यूजिक एल्बम भी लॉन्च किए थे, जैसे उन्नीस सौ अंठानवे में उन्होंने ये है प्रेम नाम के म्यूजिक एल्बम को शूट किया था। हालांकि उस टाइम पर कुणाल कोहली के दिमाग में ये था कि फिल्म क्रिटिक्स होने के अलावा उन्हें आगे चलकर एक डायरेक्टर बनना है और उस टाइम पर कुणाल कोहली अपने लिए ही कुछ-कुछ फिल्मों की कहानियां लिखा करते थे। और ये बात है लगभग सन 2000 के आसपास की, जिस टाइम पर कुणाल कोहली एक टीवी शो चलो सिनेमा को होस्ट कर रहे थे। तब उस टाइम पर उनके इस शो में करण जौहर भी एक गेस्ट बनकर आए थे और उस टाइम पर करण जौहर अपने द्वारा सन उन्नीस सौ अंठानवे में बनाई गई फिल्म कुछ कुछ होता है के बाद बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गए थे। तो इसी शो में पहली बार कुणाल कोहली की मुलाकात हुई थी करण जौहर से और शो खत्म हो जाने के बाद कुणाल कोहली ने करण जौहर को अपने द्वारा लिखी गई एक फिल्म की कहानी सुनाई और उस टाइम पर कुणाल कोहली ने सोचा कि शायद करण जौहर को उनकी ये कहानी पसंद आए और आगे वो उन्हें फिल्म डायरेक्ट करने का मौका दें। हालांकि उस टाइम पर करण जौहर ने कुणाल कोहली के द्वारा लिखी गई कहानी तो सुनी, लेकिन ये उन्हें कुछ खास पसंद नहीं आई। तो उस टाइम पर करण जौहर ने कुणाल कोहली से बोला कि अपने द्वारा लिखी गई इस कहानी को तो वो साइड में रख दें और उनके पास एक फिल्म की कहानी का आइडिया है, अगर वो चाहें तो इसके ऊपर फिल्म बना सकते हैं।
एक्चुअली उस टाइम पर करण जौहर अपनी सन 2001 में आने वाली फ़िल्म कभी खुशी कभी गम के बारे में प्लानिंग कर रहे थे। और इसके अलावा भी करण जौहर के पास एक और फ़िल्म की कहानी थी जिसको भी वो उस टाइम पर कंगन के नाम से बनाने के बारे में सोच रहे थे। हालाँकि उस टाइम पर करण जौहर के पास फ़िल्म की पूरी कहानी तो रेडी नहीं थी, लेकिन बस इसका एक छोटा सा आइडिया तैयार था, जो कि उन्होंने कुणाल कोहली को सुनाया और इसके बाद आगे चलकर कुणाल कोहली ने फ़िल्म की पूरी कहानी लिख ली। एक्चुअली अगर आपने फ़िल्म mujhse dosti karoge को बहुत अच्छे से देखा होगा तो इसका कंगन वाला सीन आपको ज़रूर याद होगा, जब Hrithik Roshan rani Mukerji से प्यार करते हैं और उनके नाप के ही कंगन बनवाते हैं। लेकिन आगे चलकर कुछ ऐसा होता है कि Hrithik Roshan की शादी Kareena Kapoor से होने लगती है। तब उस टाइम पर जो कंगन Hrithik Roshan ने rani Mukerji के नाप के बनवाए थे, वो Kareena Kapoor के हाथों में फिट नहीं बैठते हैं। तो कुछ कुछ ये जो कंगन वाला आइडिया था, वो पहले करण जौहर अपनी फ़िल्म कंगन में यूज़ करने वाले थे। लेकिन आगे चलकर करण जौहर की फ़िल्म कंगन तो नहीं बन पाई और इस आइडिया को कुणाल कोहली ने फ़िल्म mujhse dosti karoge में यूज़ किया, जिसके लिए कुणाल कोहली ने फ़िल्म mujhse dosti karoge के स्टार्टिंग में करण जौहर को भी थैंक्स क्रेडिट दिया था। और पहले कुणाल कोहली की इस फ़िल्म को कोई और प्रोड्यूस करने वाला था, लेकिन किसी कारण से ऐसा नहीं हो पाया और बाद में करण जौहर ने कुणाल कोहली को आदित्य चोपड़ा से मिलवाया, जिन्होंने ये फ़िल्म की कहानी सुनी और उन्हें पसंद आई और वो इसको प्रोड्यूस करने के लिए तैयार हो गए। एक्चुअली सन 2002 और 2003 के आसपास यशराज प्रोडक्शंस अपने साथ काम करने के लिए बहुत सारे नए डायरेक्टर्स को मौका दे रहे थे और इसी के चलते उस टाइम पर कुणाल कोहली को यशराज प्रोडक्शंस के बैनर तले mujhse dosti karoge को डायरेक्ट करने के लिए फाइनल किया गया। और उस टाइम पर कुणाल कोहली ने आदित्य चोपड़ा को बताया कि इसमें वो लीड एक्टर के तौर पर Hrithik Roshan और लीड एक्ट्रेस के तौर पर rani Mukerji और दूसरी एक्ट्रेस के लिए Kareena Kapoor को साइन करने के बारे में प्लान कर रहे हैं। एक्चुअली उस टाइम पर Hrithik Roshan अपनी सन 2000 में आई फ़िल्म कहो ना प्यार है के बाद इतने ज़्यादा पॉपुलर हो गए थे कि उस टाइम पर Hrithik Roshan को अपनी फ़िल्म में साइन करने के लिए बड़े बड़े डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स की लाइन लगी रहती थी। मतलब उस टाइम पर Hrithik Roshan की जो पॉपुलैरिटी थी वो बिल्कुल आसमान छू रही थी। और शायद अगर उस टाइम पर कुणाल कोहली नॉर्मल किसी प्रोडक्शन हाउस से Hrithik Roshan को इस फ़िल्म के लिए अप्रोच करते तो Hrithik Roshan शायद उन्हें ना मिल पाते। लेकिन चूँकि उस टाइम पर Hrithik Roshan को यशराज प्रोडक्शन जैसे बड़े हाउस से अप्रोच किया गया तो वो कहानी सुनने के लिए तैयार हो गए। और उस टाइम पर कुणाल कोहली ने जैसे ही Hrithik Roshan को फ़िल्म की ये कहानी सुनाई तो ये उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आई और वो तुरंत इसमें काम करने के लिए तैयार हो गए। हालाँकि उस टाइम पर Hrithik Roshan के पिता राकेश रोशन भी Hrithik Roshan की हर एक आने वाली फ़िल्म की कहानी सुना करते थे। और उस टाइम पर ऐसा था कि अगर Hrithik Roshan के पिता राकेश रोशन को फ़िल्म की कहानी पसंद आती थी तभी वो उन फ़िल्मों में काम करते थे। तब उस टाइम पर Hrithik Roshan को ये कहानी सुनाने के बाद कुणाल कोहली ने उनके पिता राकेश रोशन को भी ये कहानी सुनाई और ये कहानी और इसका आइडिया राकेश रोशन को भी बहुत ज़्यादा पसंद आया और इस तरह से Hrithik Roshan इसमें काम करने के लिए तैयार हो गए। इसके बाद इसके लिए rani Mukerji को अप्रोच किया गया, उन्होंने कहानी सुनी और वो इसमें काम करने के लिए तुरंत तैयार हो गईं और उनके बाद इसमें काम करने के लिए दूसरी एक्ट्रेस के लिए Kareena Kapoor को अप्रोच किया गया। हालाँकि उस टाइम पर स्टार्टिंग में Kareena Kapoor कौन सी फ़िल्म में काम करेंगी और कौन सी में काम नहीं करेंगी, इन सारी बातों का डिसीज़न Kareena Kapoor की माँ बबीता कपूर लिया करती थीं। और मज़ेदार बात यह है कि पहले Kareena Kapoor का जो बॉलीवुड डेब्यू है वो Hrithik Roshan के अपोजिट ही फ़िल्म कहो ना प्यार है से होने वाला था।
लेकिन उस टाइम पर Kareena Kapoor की मां बबीता कपूर को लगा कि ये फिल्म तो राकेश रोशन अपने बेटे को लॉन्च करने के लिए बना रहे हैं, इस वजह से उन्हें लगा कि शायद इसमें उनकी बेटी Kareena Kapoor के ऊपर उतना फोकस ही ना करें। तब उस टाइम पर Kareena Kapoor ने फिल्म कहो ना प्यार है में एक या दो सीन में काम भी किया था, लेकिन इसके बाद उनकी मां बबीता कपूर ने Kareena Kapoor को बोला कि वो इसमें काम ना करें और बाद में उनकी जगह पर इसमें अमीषा पटेल को साइन किया गया था। और mujhse dosti karoge के टाइम पर भी कुछ कुछ वैसा ही होने वाला था। और चूंकि इसमें Kareena Kapoor का सपोर्टिंग रोल था और Kareena Kapoor को इंडस्ट्री में आए हुए मात्र दो साल ही हुए थे, तो पहले तो Kareena Kapoor ने और उनकी मां ने इसमें काम करने से मना कर दिया था, क्योंकि उस टाइम पर Kareena Kapoor को लगा कि अगर वो फिल्मों में अभी से ऐसे सपोर्टिंग रोल निभाने लगेंगी तो कहीं ऐसा ना हो कि आगे चलकर उन्हें फिल्मों में केवल ऐसे ही सपोर्टिंग रोल ही ऑफर हों। लेकिन बाद में आगे चलकर जब कुणाल कोहली ने और आदित्य चोपड़ा ने फिल्म के इस किरदार के बारे में उन्हें बताया और उन्हें बताया कि उनका ये जो किरदार है वो पूरी फिल्म की जान होने वाला है, तब बाद में जाकर Kareena Kapoor ने इसमें काम करने के लिए हाँ बोला था। मतलब इसमें काम करने वाले एक्टर और एक्ट्रेस के तौर पर फिल्म मेकर्स की जो पहली पसंद थी वही इसमें काम करने के लिए तैयार हो गए और इनके अलावा किसी और को अप्रोच भी नहीं किया गया। Kareena Kapoor इसमें हमें बिल्कुल एक नटखट, चंचल और चुलबुली लड़की टीना कपूर के किरदार में नजर आई थीं, जहां पर उनका ये किरदार बिल्कुल मस्त मौला और बिल्कुल बिंदास होता है। एक्चुअली Kareena Kapoor और Hrithik Roshan इसके पहले भी फिल्म कभी खुशी कभी गम और यादें में एक साथ काम कर चुके थे और Kareena Kapoor का जिस तरह से किरदार फिल्म कभी खुशी कभी गम में लिखा गया था, उनका कुछ कुछ वैसा ही मिलता जुलता किरदार फिल्म mujhse dosti karoge में भी रखा गया था। एक्चुअली अगर आपने फिल्म mujhse dosti karoge में Kareena Kapoor और rani Mukerji के नाम को नोटिस किया हो तो इसमें Kareena Kapoor का नाम रखा जाता है टीना कपूर और rani Mukerji का नाम होता है पूजा। मज़ेदार बात यह है कि ये दोनों ही नाम करण जौहर की पिछली फिल्मों कभी खुशी कभी गम और कुछ कुछ होता है से लिए गए थे। जहां कुछ कुछ होता है में rani Mukerji का नाम टीना होता है, वो mujhse dosti karoge में Kareena Kapoor का नाम रखा गया था। और फिल्म कभी खुशी कभी गम में Kareena Kapoor का नाम पूजा होता है, वो फिल्म mujhse dosti karoge में rani Mukerji का रखा गया था। और ये अभी तक की एकमात्र ऐसी फिल्म है जिसमें हमें Hrithik Roshan और rani Mukerji एक दूसरे के अपोजिट नजर आए थे। फिल्म mujhse dosti karoge में लोगों ने Hrithik Roshan और rani Mukerji की जोड़ी को बहुत ज़्यादा पसंद किया था, लेकिन ये इन दोनों की साथ में आई एकमात्र फिल्म है। इसके बाद ये दोनों हमें किसी फिल्म में एक साथ नजर नहीं आए हैं। हालांकि इसके पहले इन दोनों ने करण जौहर की फिल्म कभी खुशी कभी गम में तो काम किया था, लेकिन इसमें इन दोनों का साथ में एक भी सीन नहीं रखा गया था। इसमें म्यूजिक कंपोज करने के लिए Indian classical music composer Shiv Kumar Sharma के बेटे राहुल शर्मा को साइन किया गया था। Actually Shiv Kumar Sharma Indian classical music में एक बहुत ही जाना पहचाना नाम है और वो इसके पहले यश चोपड़ा के लिए सिलसिला, फासले और चांदनी जैसी फिल्मों के लिए धुनों को कंपोज कर चुके थे। और उनके बेटे राहुल शर्मा से उनके एक कॉन्सर्ट के दौरान यश चोपड़ा की मुलाकात हुई। उन्होंने बोला कि उनके प्रोडक्शन हाउस में एक फिल्म बन रही है, अगर वो चाहें तो इसके लिए म्यूजिक कंपोज कर सकते हैं। और राहुल शर्मा को जैसे ही ये फिल्म ऑफर हुई तो उन्होंने तुरंत इसमें काम करने के लिए हाँ बोल दिया था। और राहुल शर्मा ने इसके लिए बिल्कुल बेहतरीन म्यूजिक एल्बम कंपोज किया था, जिसके गानों को लोग आज तक याद कर रहे हैं। राहुल शर्मा के द्वारा कंपोज की गई इन बेहतरीन धुनों में शब्दों को परोया था आनंद बख्शी साहब ने।
एक्चुअली उस टाइम पर आनंद बख्शी साहब ने कुणाल कोहली को बहुत सारे गाने लिख कर दिए थे, लेकिन फिल्म के लिए एक बेहतरीन गाना बनाया जाने वाला था, जाने दिल में कब से है तू। तो पहले तो आनंद बख्शी साहब ने इस गाने के ऑप्शन में कुणाल कोहली को पाँच छह गाने और लिख कर दिए। सेम इसी गाने की धुन पर पहले आनंद बख्शी साहब ने मेरा प्यार है तू, मेरे दिल में बसी है तू और ऐसे चार पांच और गाने लिख कर दिए थे, लेकिन कुणाल कोहली को इनमें से कोई भी गाना पसंद नहीं आ रहा था। और फाइनली जब आनंद बख्शी साहब ने एक और गाना लिखा, जाने दिल में कब से है तू, जब से मैं हूँ तब से है तू, और ये गाना जब उन्होंने कुणाल कोहली को सुनाया तो इस गाने को सुनते ही उन्होंने इसको फाइनल कर दिया था। इसके अलावा फिल्म का एक और बेहतरीन गाना था, कह दो कि तुम mujhse dosti karoge. एक्चुअली पहले तो इस गाने को बिल्कुल नॉर्मली ही फिल्म के अंदर रखा जाने वाला था, लेकिन बाद में आनंद बख्शी साहब ने कहा कि इस गाने को हमें थोड़ी और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाना चाहिए, जैसे कि जब हीरो हीरोइन से बोलेगा कि कह दो कि तुम mujhse dosti karoge, तब इसके जवाब में हीरोइन को थोड़ी अंगड़ाई लेते हुए बोलना चाहिए कि देखूंगी, सोचूंगी, कल परसों कुछ कहूंगी। और आनंद बख्शी साहब के सजेशंस पर ही गाने की लाइनों को ऐसा रखा गया था, जिसकी वजह से ये गाना सुनने में और देखने में और भी ज़्यादा अच्छा लगने लगा था। हालांकि इसका म्यूजिक एल्बम रिलीज होने के पहले ही आनंद बख्शी साहब की मृत्यु हो गई थी, इस वजह से उन्हें भी फिल्म के स्टार्टिंग में क्रेडिट दिया गया था। जब फिल्म mujhse dosti karoge बन रही थी तब उस टाइम पर फिल्म के डायरेक्टर कुणाल कोहली को सिद्धार्थ आनंद और जाने माने एक्टर नील नितिन मुकेश भी असिस्ट कर रहे थे। और आगे चलकर सिद्धार्थ आनंद ने सलाम नमस्ते और तारा रमपम जैसी फिल्में बनाई थीं। और आगे चलकर नील नितिन मुकेश ने बतौर एक्टर अपना डेब्यू किया था और बहुत सारी फिल्मों में हमें नजर आए हैं। एक्चुअली मज़ेदार बात यह है कि फिल्म mujhse dosti karoge के टाइम पर कुछ सीन में नील नितिन मुकेश ने Hrithik Roshan के बॉडी डबल के तौर पर भी काम किया था। हालांकि ये वो सीन थे जहां पर Hrithik Roshan का चेहरा हमें दिखाया नहीं जाता है, उनके पीछे से या दूर से सीन लिया गया है। हालांकि अक्सर ऐसा बहुत सारी फिल्मों में होता है जहां पर ऐसे सीन्स करने के लिए जब हीरो वहां पर अवेलेबल नहीं होता है तो उनके बॉडी डबल का यूज करके इन सीन्स को फिल्माया जाता है, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि हीरो बहुत ज़्यादा व्यस्त होने की वजह से वहां पर अवेलेबल नहीं हो पाता है। जैसे अगर आपको याद हो तो फिल्म कुछ कुछ होता है में सलमान खान ने गेस्ट अपीयरेंस निभाया था, जहां पर सलमान खान के ऊपर फिल्म का एक बहुत ही पॉपुलर गाना साजन जी घर आए फिल्माया गया था। तो इस गाने के लिए सलमान खान ने वैसे बहुत ही कम समय दिया था, तो इतने कम समय में सलमान खान के जितने भी सीन आगे से फिल्माए जा सकते थे वो फिल्माए गए, लेकिन इसके अलावा कुछ और उनके सीन्स की ज़रूरत पड़ी तो उनके बॉडी डबल ने इनको कंप्लीट किया था। जहां पर उनका चेहरा दिखाया नहीं जाता है वहां पर उनका बॉडी डबल खड़ा हुआ था। तो ऐसा ही कुछ नील नितिन मुकेश ने Hrithik Roshan के लिए फिल्म mujhse dosti karoge में किया था। इसमें Kareena Kapoor के किरदार टीना की लोगों ने बहुत ज़्यादा तारीफ की। एक्चुअली इसमें Kareena Kapoor का जो पहला ही सीन था जहां पर वो हमें बास्केटबॉल खेलती हुई नजर आती हैं, तब उस टाइम पर इस सीन में और ज़्यादा अच्छा दिखने के लिए Kareena Kapoor ने दो तीन दिनों तक अपनी डाइट को बहुत ज़्यादा कम रखा था। इसके लिए Kareena Kapoor का ये कहना था कि इसमें उनकी कमर दिखाई जानी है और वो चाहती हैं कि ये बहुत अच्छी नजर आए। और ऐसा करने के पीछे उनका एक रीज़न ये भी था कि इस किरदार के लिए लुक बहुत ज़्यादा मैटर करता है। एक्चुअली Kareena Kapoor हमेशा से ही अपने लुक को लेकर बहुत ज़्यादा कॉन्शियस रही हैं और इसी के चलते आगे चलकर Kareena Kapoor ने फिल्म टसन के लिए अपनी साइज जीरो कर ली थी।
जिसको लेकर भी उस टाइम पर Kareena Kapoor बिल्कुल हाईलाइट रही थीं। फिल्म के गानों को कोरियोग्राफ करने के लिए अहमद खान को साइन किया गया था। फिल्म mujhse dosti karoge उस साल की एक बहुत ही मच अवेटेड फिल्म थी, लेकिन जब ये फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज हुई तो इसको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स नहीं मिल पाया था। एक्चुअली फिल्म की कहानी में हमें जो मिसअंडरस्टैंडिंग वाला कंसेप्ट दिखाया जाता है, उसका एक बेसिक आइडिया एक्चुअली सन उन्नीस सौ छियानवे में आई एक American comedy film the truth about cats and dogs से लिया गया था, जहां पर हमें कुछ ऐसा ही कंसेप्ट दिखाया जाता है। बात करें अगर इसके shooting locations की तो इसके बहुत सारे सीन शिमला और मनाली के आसपास के लोकेशंस पर फिल्माए गए हैं। इसके अलावा फिल्म के बहुत सारे सीन लंदन में फिल्माए गए हैं। फिल्म में रखी गई एक अंताक्षरी भी उस टाइम पर बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुई थी, जहां पर इस अंताक्षरी में rani Mukerji अपनी फिल्म कुछ कुछ होता है का गाना कुछ कुछ होता है गाती हैं और Hrithik Roshan अपनी फिल्म कहो ना प्यार है का टाइटल सॉन्ग कहो ना प्यार है गाते हुए नजर आते हैं। इन दोनों के ही ये गाने इसके पहले ऑडियंस के बीच में बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो चुके थे। इसमें हमें यश चोपड़ा के छोटे बेटे और आदित्य चोपड़ा के भाई उदय चोपड़ा भी नजर आए थे और इसमें हमें उनके साथ में rani Mukerji भी नजर आई थीं। हालांकि मज़ेदार बात यह है कि आगे चलकर rani Mukerji की आदित्य चोपड़ा से शादी हो गई थी और उदय चोपड़ा उनके रियल लाइफ में ब्रदर इन लॉ बन गए हैं। हालांकि उस टाइम पर फिल्म mujhse dosti karoge ने इंडिया में बहुत अच्छा कलेक्शन नहीं किया था, लेकिन फिर भी ये फिल्म इंग्लैंड में और अमेरिका जैसे देशों में बहुत ज़्यादा पसंद की गई थी। सन 2002 में फिल्म के रिलीज होने के कुछ टाइम बाद ही इसके डीवीडी वर्जन को भी रिलीज कर दिया गया था। एक्चुअली उस टाइम पर फिल्मों के लीक होने की बहुत ज़्यादा खबरें सामने आ रही थीं, इसी के चलते उस टाइम पर इसके डीवीडी वर्जन को बहुत जल्दी लॉन्च किया गया था। आगे चलकर सन 2011 में यशराज प्रोडक्शन हाउस के बैनर तले ही फिल्म mujhse dosti karoge जैसी कहानी के ऊपर ही फिल्म मुझसे फ्रेंडशिप करोगे बनाई गई थी। हालांकि इसको कुणाल कोहली ने डायरेक्ट नहीं किया था, इसको नुपुर अस्थाना ने बनाया था। तो दोस्तों ये तो बात हुई फिल्म mujhse dosti karoge से जुड़े हुए बहुत सारे unknown facts के बारे में। ये फिल्म आप लोगों को कैसी लगी थी, इसके गाने आपको कैसे लगे थे, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। और इस फिल्म को अगर आपने सिनेमा घरों में देखा है तो हमें शहर का नाम और सिनेमा घर का नाम जरूर मेंशन करना। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो, मेरी मेहनत आपको पसंद आई हो तो उसको प्लीज़ लाइक करके मुझे इस बात का जवाब जरूर दीजिए। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नई फिल्म से जुड़े हुए बहुत सारे unknown facts और ऐसी ही रोचक बातों के साथ।